आवश एक सूचना योट्यूब चनल दूची के वीडियों के लिए वीडियो तो गाज़ के विडियो में हम बात करेंगे बेजनाद सरपगंदा टाबलेट के बारे में और गईज साथ ही हम जानेंगे इसके यूजर, इंडेडेंट्स, डोरिज और इस टैबलेट की सारी ही डीटेल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे तो गाईज अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं तो गाईज बेदना सरपगंदा टैबलेट, ब्लेट ट्रेशर और अनीदरा को मैनेज करने में मदद करती है ये आदत बनने की जोकिम के बिना हेल्दी नीन के पैटरन को बढ़ावा देती है ये टैबलेट आपको तरो ताजा होकर उक्ते में मदद करती है इसके रेगुलर यूज से स्ट्रेस और ठकान कम करने में मदद मिलती है इसका नॉन हैविट फार्मिंग नेचर लिप मेनेजमेंट के लिए एक नेचरल और सस्टेनेबल अप्रोच पर जोड़ देता है साथी दिन की अलटनेस और एक्टिविटी को भी मैनेज करने में ये टैबलेट मदद करती है पेज़ अगर इसके की इंग्रिटेंट की बात की जाए तो इस टैबलेट के अंदर है सरपगंदा चून यानि की राव वालफिया सर्पेंटीना 342.23 मिलिग्राम बबुल निवास चून यानि की बबुल अरेबिका 10.92 मिलिग्राम और एक्जिपेंट के रूप में इसके इस टैबलेट के इंडिकेशन की बात की जाए तो यह टैबलेट हाइबलेट प्रेशर की समस्या में और इन सोम्निया की समस्या में दी जाती है गईज इस टैबलेट के अगर की बेनेफिट्स की बात की जाए यह टैबलेट हाइबलेट प्रेशर और अनिद्रा को रेगुल यह टेबलेट हिल्दी नीन को बड़ावा देती है यह जो अरमदायक रात की सुनिष्चित करती और तरो ताजा महसूस करने के लिए। यह टेबलेट आदद न बनाने के लिए डिजाइन किया गया है जो नीन से सम्मझित समस्तियां के लिए नेचरल और श it valuable solution है यह tablet stress और ठकान को कम करने में मदद करती है और overall well-being में भी भुणत मदद करती है इस टैबलेट का regular यूज को एक्टिव रहने में मदद करता है और नेरंतर energy level और vitality को बढ़ावा देने में मदद करता है तो गाइस किसी मेडिसन की चैबलेट का जो जनरल डोज जो इस या फिर चिकित सक्के निर्दे शनुसार यानि के अपने डॉक्टर के निर्दे शनुसार लेना चाहिए थो गर इस सेस्टध है की चैबलेट तो गाईस इस टैबलेट को लेने से पहले आप इस टैबलेट की बॉटल का लेबल केरफुली पढ़ें इस टैबलेट को धूप से दूर ठेंडी और सूखी जगा पर स्टोर करके रखें इस टैबलेट को बच्चों की पहांच से दूर रखें इस टेबलेट को आप अत्यदिक खुराक में ना लें इस टेबलेट को आपके डॉक्टर की बताए गई डोस के अनुसार और डूरेशन में ही लिया जाना चाहिए और इस टेबलेट को या इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर कर लें तो गाईज अगर इस टेबलेट की प्राइस की बात की जाए तो गाईज इस टेबलेट की MRP होती है 125 रूपी जिसमें हमें एक बॉटल में 50 टेबलेट मिलती है तो गाईज इस वीडियो में हमने बात की बेदनात कंपनी की सरपगंदा टेबलेट के बारे में और गाई साथ ही हमने जाने हैं उनके uses, ingredients, doses और इस target की बाकी सभी details को इस वीडियो में हमने cover किया है तो गाई ज़र आप कोई वीडियो पसंद आए तो इसे like कर दीजिए, चैनल को subscribe कर दीजिए मैं मिलता हूँ ऐसे ही फार्म सिम्लिटेड वीडियो के साथ, तब तक के लिए भारत माता की जाएं